हेलो फ्रेंड वेल्कम टूम टूम यूट्टीब चैन्चन्ट आज किस नए वीडिव मैं फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पर देशेते हैं यहां हमारे गौं का अदम मौसम पूरा सुहाना हो चुका है सुहाना होने का मतलब है बहुत ज़्यादा हो चुका ह थेंडा जादा नहीं हुआ है लुइस अगर को सहर का मतलब आता क्योंकि बहुत ज़्यादा चाहूंगा यह लब बकल साम को थोड़ा सा पानी हुआ है चैसा है जो है वो कुछ ठेंडा हुआ ज्यादा ठेंडा नहीं हुआ है फ्रेंड्स कुछ ठेंडा हुआ है और चार तरफ का एक वार आप नजार देख लिए कैसा है गौं का नजारा और आपको दम पूरा खेट यहां पर खाली दिख रहा होगा दूर दूर तक उसका वज़ाई है कि अभी कुछ फसल रुपने का अभी तैयारी हो रहा है लबक धान के फसल के लिए तो वन सेकेंड धान के उपर भी वीडियो आना सुरू होगा और एक बार चार तरफ का अधी नजारा देख लिए कैसा है हर्याली अभी तो नहीं है अब यह अगस्त का महीना आने वाला है सा सामके चार वरी तक पांच वरी तक दम पूरा जाब बहुत जाता गर्मी है और अभी लबक कोई सा भी ज्यादा टॉपक नहीं मिला है वीडियो बनाने के लिए तो इस वाज़े से वीडियो लेट हो रहा है लेकिन मैं कल से कल साय जामून के उपर वीडियो आएगा मतलब जामून जो होता है उसके ओपर वीडियो आएगा तो वेट दिखने के लिए हमाई चलको अब सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल नोटिफेस जल्द जलूर ऑन कीजिए मैं आपको बताने चाहूंगा यहां पर दिखते चार तरफ करना जा रहा है तो बनिया सुहाना दम औ तो बस में इंफोर्मेशन आपके देने आया हूं कि गर्मी के विए से ज्यादा वीडियो आने में लेट हो रहा था लेकिन अब थोड़ा कल रात के बारिस के बाद मौसम से हो चुका है तो बस इस वीडियो में इतना ही इतना इन्फॉर्मेशन देना था तो जय हिंद जय जय जय किसान ठैंक्स फॉर वाच्चिंग वहां पर दिखेतें कुछ बखरियां है मैं आपको जूंग करके दिखाता हूं और सभी देखेतें वहां पर उजला काला बक्री है बक्री गोट है वहां पर और इथर का नजार देखी सकते हैं कितना बनिया दिख़रा है चाहतरो और गाउं का नजार तो लग ही होता है अब हर्याली नहीं है ज्यादा सावन को महिना बहुत जदा हर्याली हो जाता है तब बस इस वीडियो में इतना है जय हिंद